Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, कुछ इंस्टीट्यूशन को छोड़कर इस साल से BSc nursing में एडमिशन नीट स्कोर पर होगा। एम्स जैसे इंस्टीट्यूशन अपना खुद से एग्जाम कंडक्ट करवा रहे हैं, मगर बाकी इंस्टीट्यूशन में एडमिशन नीट स्कोर पर ही होगा। तो BSc nursing की एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में NTA ने अपने वेबसाइट पर एक पब्लिक नोटिस जारी किया है। इसमें सबसे पहले एज के बारे में बताया गया है। तो कैंडिडेट की मिनिमम एज 17 इयर्स होनी चाहिए। थर्टी फर्स्ट दिसंबर 21 को जो BSc nursing में एडमिशन लेना चाहता है। इसके बाद में मिनिमम एजुकेशन की बात करें तो इसमें जो कैंडिडेट जनरल कैटेगरी से हैं वो फिजिक्स, केमिस्ट्री, इंग्लिश में इंडिविजुअली पास होना चाहिए, मतलब तीनों चारों सब्जेक्ट में अलग-अलग पास होना चाहिए। इसके अलावा जो फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी तीन सब्जेक्ट हैं उनमें मिनिमम 45% मार्क्स होना चाहिए, यानी कि एग्रीगेट इनका 45% मार्क्स होना चाहिए। ये कंडीशन है जनरल कैटेगरी के लिए जो BSc nursing में एडमिशन लेना चाहते हैं। इसमें जो कैंडिडेट ओपन स्कूल से हैं और एनआईओएस से हैं वो भी कैंडिडेट इसके लिए एलिजिबल हैं, यानी कि वो भी इसमें एडमिशन ले सकते हैं, ओपन स्कूल और एनआईओएस से पास किए हुए कैंडिडेट भी। ये जो कंडीशन है ये ट्वेल्थ क्लास की होनी चाहिए कि जो पीसीबी और इंग्लिश सब्जेक्ट है उनमें पास होना चाहिए। ये ट्वेल्थ क्लास यानी कि मिनिमम जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है वो ट्वेल्थ क्लास ही रखी गई है BSc nursing की भी। इसके बाद में हम बात करें जो एससी एसटी ओबीसी कैटेगरी के कैंडिडेट हैं उनके लिए जो मिनिमम क्वालिफिकेशन है वो चारों सब्जेक्ट में पास तो होना ही चाहिए। इसके साथ साथ जो पीसीबी सब्जेक्ट है, फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी सब्जेक्ट है, उसमें 40% मार्क्स मिनिमम होना चाहिए सभी का एग्रीगेट टोटल, यानी कि टेकन टुगेदर 40% मार्क्स इन तीन सब्जेक्ट में होना चाहिए। तो ये कंडीशन है एससी एसटी और ओबीसी कैंडिडेट की। अब हम बात करें पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट की, तो पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए 3% रिजर्वेशन है। बाकी जो इनकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है वो सेम कैटेगरी के अनुसार ही है। इसके बाद में हम बात करते हैं इसके एप्लीकेशन फॉर्म के डेट के बारे में। तो जैसा कि आपको पता है, इसके नीट के एप्लीकेशन फॉर्म की डेट एक्सटेंड हो चुकी है, वो टेंथ अगस्त ट्वेंटी वन रखी गई है। तो आप समय से फॉर्म भर दें। अगर आप BSc nursing में एडमिशन लेना चाहते हैं तो भी आपको नीट का एग्ज़ाम देना होगा और फिर MBBS, BDS, वेटनरी, आयुष के लिए तो नीट का एग्ज़ाम देना ही है। तो आप समय से फॉर्म भर दें और अपना तैयारी के साथ में एग्ज़ाम दें। और कोई अपडेट मिलेगी तो मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। इसी के साथ नेक्स्ट वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए जय हिंद।